Dear Students, Welcome to Eduhub. Eduhub Online Classes में आपका स्वागत है. मैं हूँ जयन्त, आज दोस्तों मैं यहाँ पे आया हूँ आपको एक बहुत बड़ी, जो है, बहुत ही जादा दुख की information है मेरे पास, जो मैं आपके साथ share करना चाहता हूँ. इसको देखकर मुझे भी एक बार सौक लगा दोस्तों, जो students बहुत समय से exam की त्यारी करते हैं, उसके बाद exam को crack कर लेते हैं, पास हो जाते हैं, उसके बाद उनका एक document verification का step होता है. उस document verification के अंदर उसको हम clear करते हैं और उसके बाद हमारी job लगती है. तो दोस्तों अभी जो कनिष्ट अभ्यता सयुक्त सीदी भरती थी दोस्तों, उसके लिए उसका result आ गया था, उसके बाद जो की notification आया था कि आपको अपना document verification करवाना है, 19 अप्रेल और 20 अप्रेल इसकी date थी, ठीक है? जो ये document verification कराना था, उसको अभी के लिए postpone कर दिया गया है. ठीक है, किसको किसके लिए? कोवीट को देखते हुए. कोवीट की जो दूसरी लहर आई है, इसको देखते हुए, जो document verification था, उसको cancel करा दिया है. दोस्तों, आपको पता ये कितनी तो post थी इसके अंदर, और कितने candidate आते, अगर आप सब को mask के साथ में, sanitizer के साथ में, दोगत की दूरी के साथ में भी रखते, तो भी आपका जो कार्याल है, वो पूरा खाली रहता. फिर भी आपने document verification ना करवा के, उनको cancel करवाना जादा आपको easy लगा, क्योंकि आपको job नहीं देनी है, केवल job के नाम पर आपको एक फैलाना है, कि आप जो है job दे रहे हैं, केवल आपको document verification करना था, और candidate जो है, उनको relaxation मिल जाता, और वो अपनी, जो है, उनकी job confirm हो जाती अब इसमें से डेड़ गुना लोगों को आप बुला रहे हो, उसमें भी आपने जो है, इसको भी postpone कर दिया, तो ये बहुत बड़ी दुख की खबर है, जो मैं आप लोग साथ share कर रहा हूँ, ये जो board है, RSM, SSB, राजस्तान करमचारी, चयन board, ये पता नहीं, क्या करना च आ रहा है, 2018 के बाद एक भी सही तरह से कोई भी वेकेंसी को complete नहीं कराई जा रही है, लाइब्रेरियन की वेकेंसी भी cancel हो गई है, इस तरीके से अगर आप देखो, तो कोई भी एक ऐसी वेकेंसी नहीं है, जो ये अथी तरीके से cover करवा रहे हैं, तो notification के अपर अगर बात क करें, तो 19.4 और 24 को जो आपका document verification होना था, उसको cancel कर दिया, उक्त दस्तावे सत्यापन कारे करम, कोरोना महाबारी परकोप के कारण स्थगित किये जाते हैं, किसी भी काम को स्थगित कर देते हैं, और COVID का नाम डाल देते हैं, दोस्तो, पटवारी के exam की अभी तक कोई information नह इतने भी vacancy निकली है, सभी के अंदर कोई ना कोई confusion जरूर है, दोस्तो, इन अभ्यारतों के दस्तावे सत्यापन की नविंतम दिनाक के बारे में board की website के माध्यम से अलग से सुचित किया जाएगा, विस्तर्त जानकारी के लिए board की website पर आप विजिट करें, अब दोस्तों जिनका 19 तारिक को document verification था, तो वो candidate तो अपने घर से निकली चुके थे, और जिनका 20 तारिक को है, क्या वो board की website को चेक करते रहेंगे हर एक घंटे, वो भी अपने घर से निकल चुके हैं, लेकिन अब जब वो वहाँ पहुंचेंगे और उनको पता चलेगा कि आज आपका document verification नहीं होगा, तो उनके उपर क्या वितेगी, उनके पैसे भी खर्च होंगे, इस COVID के अंदर वो इतना risk लेकर वहाँ पहुंचेंगे भी, और उसके बाद उनका document verification नहीं होगा, या तो यह notice आप दो दिन पहले निकाल देते, जिससे क्या होता कि student वहाँ तक नहीं पहुंचत तो दोस्तों यह जो board कर रहा है हमारे साथ में यह बहुत ही गलत कर रहा है, ठीक है, यह मुझे समझ में नहीं आ रहा है, यह ऐसा क्यों हो रहा है, आपको, आप exam करा रहे हो, हम आपको पैसा दे रहे हैं, आप fees ले रहे हो, आप exam कर रहा हो, और हमारे document verify कर रहा हो, और हमें job दो, बस हमारा आप से इतना ही relation है, लेकिन आप लोग हमें बहुत ज़्यादा परिसान कर रहे हैं, तो मुझे ऐसा लग रहा है राजतान करमचारी चैन बोर्ड बिल्कुल भी हम जो student के बारे में नहीं सोचता है, और केवल जो केवल सरकार इन सब है, और वो ना जाए, क्योंकि उनका document verification अभी नहीं होगा बाद में जब होगा, तब मैं आपको इसी channel के उपर update दे दूँगा दोस्तों, thank you, have a nice day, bye bye